आपने ये तो जरूर सुना होगा कि हम इंसान बंदर जैसे दिखने वाले किसी एक स्पीसीज से इवॉल्व हुए हैं। हमारे पूर्वज बहुत पहले बंदरों जैसे ही पेड़ में रहा करते थे, फिर धीरे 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 पीढ़ी दर पीढ़ी पार होते गया और वही स्पीसीज धीरे धीरे इंसान में इवॉल्व हुआ। वैसे ही कुत्ते भेड़ियों से इवॉल्व हुआ है। तो हम जिस Evolution की बात करते हैं वो Evolution आखिर है क्या, वो होता कैसे है और उसका कंसेक्वेंसेस क्या-क्या है, यही आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं Evolution कहा किसे जाता है। जब किसी बायोलॉजिकल पॉपुलेशन का कैरेक्टर्स में चेंज आता है, जैसे कि भेड़िए साइज में बहुत बड़े होते हैं जबकि कुत्ते साइज में रिलेटिवली छोटे होते हैं। स्वभाव को अगर देखा जाए तो भेड़िए बाय नेचर अग्रेसिव होता है जबकि कुत्ते बाय नेचर रिलेटिवली माइल्ड होता है, रिलेटिवली काम होता है। तो भेड़ियों और कुत्तों में कैरेक्टर में बहुत सारा डिफरेंसेस है। वैसे ही हमारे बहुत पहले के पूर्वज के साथ हमारे भी कैरेक्टर में बहुत डिफरेंस है। तो जब किसी बायोलॉजिकल पॉपुलेशन के कैरेक्टर में चेंज आता है, यहां पर देखिए हेरिटेबल कैरेक्टर है, तो फिलहाल के लिए इसे कैरेक्टर मान के चलिए। हेरिटेबल कैरेक्टर क्या है थोड़ी देर में यह क्लियर हो जाएगा। तो जब किसी बायोलॉजिकल पॉपुलेशन के कैरेक्टर में चेंज आता है ओवर सक्सेसिव जनरेशंस, बहुत सारे जनरेशन पार होने के बाद, तो इसी प्रोसेस को Evolution कहा जाता है। ये Evolution होता आखिर कैसे है, इसके लिए चलिए एक छोटा सा सिचुएशन कंसीडर करते हैं। जंगल का एक छोटा सा हिस्सा जहां पर कि बीटल्स का एक पॉपुलेशन है, बीटल यानी कि भृंग। इन बीटल्स को कौवे खा जाते हैं, लेकिन कौवे खा गए तो क्या हुआ, इनमें रिप्रोडक्शन भी होता है जिससे कि नए बीटल्स पैदा होते हैं। इसी तरह से बीटल्स मरते जाते हैं और फिर नए-नए बीटल्स पैदा होते जाते हैं। एक दिन अचानक क्या हुआ, रिप्रोडक्शन के दौरान जेनेटिक Mutation होने से एक ग्रीन कलर का बीटल पैदा हुआ। अब ग्रीन कलर के बीटल जो है ये अपने बैकग्राउंड के साथ मैच हो जाने के कारण प्रेडेटर्स इन्हें देख नहीं पाते हैं, तो इससे इनके जिंदा रहने के चांसेस बढ़ गए। लाल बीटल्स के जिंदा रहने के चांसेस रिलेटिवली कम हो गया, तो लाल बीटल्स को प्रेडेटर्स खा जाते हैं, जबकि इस ग्रीन बीटल को प्रेडेटर्स देख नहीं पाते हैं, तो इसका जिंदा रहने के चांसेस और रिप्रोड्यूस करने के चांसेस बढ़ गया। इसी तरह से इस पॉपुलेशन में लाल बीटल्स कम होते गए और ग्रीन बीटल्स बढ़ते गया। तो जहां पर पहले लाल बीटल्स का पॉपुलेशन था वहीं पर अब ग्रीन बीटल का पॉपुलेशन बन गया। तो इसी को हम कहेंगे कि रेड बीटल्स का ग्रीन बीटल में Evolution हुआ। तो यहां पर आप ध्यान दें कि सबसे पहले एक Mutation हुआ, जेनेटिक Mutation हुआ, उसके बाद उस Mutation के कारण पैदा हुआ जो ऑर्गेनिज्म है उसमें कुछ ऐसे फीचर्स आ गए जिससे कि नेचर ने उसे सिलेक्ट किया, उसके सर्वाइवल को सिलेक्ट किया। ग्रीन बीटल्स के आसपास का नेचुरल सराउंडिंग्स ही ऐसा था कि ग्रीन बीटल वहाँ पर ब्लेंडेड हो गया अपने बैकग्राउंड में। इससे वो ज़्यादा समय तक सर्वाइव कर पाया और उसमें रिप्रोडक्शन की चांसेस ज़्यादा बना। इसी को Natural Selection कहा जाता है, जहाँ पर नेचर एक खास तरह के ट्रेट को सिलेक्ट करता है और उसे नरिश करता है। तो यहाँ पर Mutation सबसे पहले हुआ, उसके बाद Natural Selection हुआ, जिससे कि Evolution हुआ। तो Natural Selection इस तरह का एक प्रोसेस है जहाँ पर कि डिफरेंशियल सर्वाइवल एंड रिप्रोडक्शन होता है। डिफरेंशियल कहने का मतलब यह है कि अलग-अलग स्पीसीज या अलग-अलग इंडिविजुअल में अलग-अलग ट्रेट होने के कारण अलग तरीके से सर्वाइवल चांस बनना और रिप्रोडक्शन के चांस बनना। तो Natural Selection इस तरह का प्रोसेस है जहाँ पर कि डिफरेंशियल सर्वाइवल एंड रिप्रोडक्शन होता है। क्यों होता है? डिफरेंस इन ट्रेट्स के कारण। ट्रेट्स मतलब प्रॉपर्टीज। सो प्रॉपर्टीज में डिफरेंस होने के कारण रेड बीटल के सर्वाइवल चांसेस और ग्रीन बीटल के सर्वाइवल चांसेस में डिफरेंस हुआ और नेचर ने ग्रीन बीटल को सिलेक्ट किया। यही है Natural Selection। और ये Natural Selection Evolution का एक की मैकेनिज्म है, इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है। अब जैसे कि हम बात कर रहे थे Evolution के बारे में, जहाँ पर कि हमने देखा था कि कैरेक्टरिस्टिक्स में चेंज आना, हेरिटेबल कैरेक्टरिस्टिक्स में चेंज आना किसी बायोलॉजिकल पॉपुलेशन में, इसी को Evolution कहा जाता है। अब चलिए देखते हैं हेरिटेबल कैरेक्टरिस्टिक्स हम क्यों कहते हैं। बीटल का ही दो पॉपुलेशन हम कंसीडर करते हैं, दो अलग-अलग जगहों पे दो तरह का बीटल पॉपुलेशन। अब पहले पॉपुलेशन के साथ क्या होता है कि अचानक से जिस जगह पे वो रहते हैं वहाँ पर जो घास पत्तियाँ हैं, जो पेड़ पौधे हैं, वो सूखने लगे, तो इन्हें कम खाने को मिलने लगा। इसके कारण क्या हुआ, ये भरपेट खाना न खाने के कारण इनमें नरिशमेंट नहीं हुआ और इसका जो फुल पोटेंशियल है, ग्रोथ का जो फुल पोटेंशियल है, उस पोटेंशियल तक ये ग्रो नहीं कर पाया, तो इनका साइज रिलेटिवली छोटा होने लगा क्योंकि इनको भरपेट खाना नहीं मिलता था। लेकिन यहाँ पर जो साइज में चेंज हुआ ये किसी जेनेटिक चेंज के कारण नहीं हुआ, बल्कि इन्हें खाना नहीं मिल रहा है इसीलिए ये पूरी तरह से ग्रो नहीं कर पा रहे हैं। अब कुछ जनरेशन बाद अचानक से सब कुछ ठीक हो गया, घास पत्तियाँ उगने लगी, ये भरपेट खाना खाने लगे, तो इससे क्या हुआ कि बीटल वापस से अपने पुराने साइज को रिगेन करने लगे।
अब दूसरे पॉपुलेशन के साथ क्या हुआ कि अचानक से एक दिन एक ग्रीन बीटल पैदा हुआ, जिस सिचुएशन पे हमने थोड़ी देर पहले बात किया था। और फिर बहुत सारे पीढ़ियां पार हो जाने के बाद यही पॉपुलेशन ग्रीन बीटल के पॉपुलेशन में इवॉल्व हुआ। यहां पर जो ग्रीन बीटल पैदा हुआ, ये ग्रीन बीटल जेनेटिक Mutation के कारण पैदा हुआ। तो पहले केस में देखें, जेनेटिक मटेरियल में किसी भी तरह का चेंज नहीं हो रहा था, इन्हें खाना नहीं मिल रहा था भरपेट, इसीलिए ये अपने पूरे साइज को गेन नहीं कर पा रहा था। लेकिन दूसरे केस में जेनेटिक मटेरियल में चेंज हुआ। तो पहला जो एग्जाम्पल है, ये पहला एग्जाम्पल में जो साइज छोटा होने का ट्रेट है, इसे अक्वायर्ड ट्रेट कहा जाता है। जबकि यहां पर ये जो नया ट्रेट बना, ग्रीन बीटल का नया ट्रेट बना, इस ट्रेट को इनहेरिटेड ट्रेट कहा जाता है, क्योंकि यही प्रॉपर्टी ये आगे के जनरेशन में जेनेटिक कोड के तौर पे ये प्रोपगेट करेगा, जबकि इसका जो साइज छोटा होना है ये जीन में किसी तरह का चेंज नहीं है, इसीलिए ये आगे के जनरेशन में जेनेटिक कोड के तौर पे बॉडी साइज छोटा होना, इस इंफॉर्मेशन को ये प्रोपगेट नहीं कर पाएगा। तो ऑब्वियसली जो पहला एग्जाम्पल है, भरपेट खाना न मिलने के कारण साइज छोटा होना, ये Evolution नहीं है, क्योंकि यहां पर जेनेटिक कोड में चेंज नहीं हो रहा है। जबकि दूसरा जो एग्जाम्पल है जहां पर ग्रीन बीटल पैदा हो रहा है, ये Evolution का एग्जाम्पल है। अब जैसे कि हम बात कर रहे थे जेनेटिक मटेरियल में चेंज होना ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है Evolution के लिए, तो चलिए देख लेते हैं जीन में चेंज किस तरह से आता है। तो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जीन में चेंज होने का, वो है Mutation. जब किसी ऑर्गेनिज्म का डीएनए या आरएनए में किसी तरह का ऑल्टरेशन होता है, चेंज होता है, तो उस प्रोसेस को Mutation कहा जाता है। ये अलग-अलग तरीके से होना इसका पॉसिबल है, जैसे कि जब मायोसिस होता है या माइटोसिस होता है तब डीएनए का copying होता है सबसे पहले। चूंकि हम यहां पर रिप्रोडक्शन से रिलेटेड बातें कर रहे हैं, इसीलिए मायोसिस को कंसीडर करते हैं। मायोसिस वन में डीएनए का रेप्लिकेशन होता है सबसे पहले। तो उस copying के दौरान कभी-कभी copying एरर हो जाता है, जिससे कि जीन में चेंज हो जाता है। और एक तरह से जीन में चेंज आ सकता है कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जैसे चीजों से डीएनए में डैमेज आ सकता है, जिससे डीएनए में चेंज आ सकता है। तो ये तो Mutation है जिसके कारण जीन में चेंज आता है। अब इसके कुछ कंसेक्वेंसेस देखते हैं, जीन में चेंज आने के कुछ कंसेक्वेंसेस। इसके लिए हम कंसीडर करते हैं कि एक छोटा सा नाला है एक जंगल के बीचों बीच, इसके एक तरफ एक बीटल का पॉपुलेशन है। अब अचानक एक दिन क्या होता है, कुछ बीटल्स किसी तरह से इस नाले को पार कर जाते हैं। हो सकता है पत्तियों में बैठ के ये पार हुआ हो या किसी सूखी लकड़ी में बैठ के ये पार हुआ हो। मुद्दा यह है कि इन तीन बीटल्स ने इस नाले को पार कर लिया। अब इन बीटल्स ने इस तरफ रिप्रोडक्शन से अपना कॉलोनी बना लिया।
इस तरह से कुछ जनरेशन बीत जाने से क्या हुआ कि एक ऐसा बीटल पैदा हुआ, एक छोटा सा जेनेटिक चेंज हुआ, इससे एक ऐसा बीटल पैदा हुआ जिसमें कि दो स्पॉट आ गए। अब इससे जो ऑफस्प्रिंग पैदा हुए उनमें भी वो स्पॉट दिखने लगा। अब एक दिन क्या होता है कि दूसरे कॉलोनी से बहुत सारे बीटल मर गए और किस्मत से दो ऐसे बीटल्स बच गए जिनमें स्पॉट्स हैं। अब जब ये रिप्रोड्यूस करेंगे तो स्पॉट वाले बीटल्स ही पैदा होंगे। अब एक दिन क्या हुआ, अचानक से इस पहले कॉलोनी से एक बीटल इस दूसरे कॉलोनी में पहुँच गया। अब इनमें हुआ रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन से एक नए तरह का बीटल पैदा हुआ। यहाँ पर देखें, इन बीटल्स के पास खास तरह का जेनेटिक मटेरियल था। ऑब्वियसली यहीं से कुछ बीटल्स इस तरफ आके पॉपुलेशन बनाया, लेकिन समय के साथ साथ कुछ जेनेटिक चेंज आया जिसके कारण इनमें स्पॉट दिखने लगा। तो थोड़ा सा जेनेटिक मटेरियल में डिफरेंस है दो तरह के बीटल्स में। अब इधर से अगर कोई बीटल आता है और उसका जेनेटिक मटेरियल और इसके जेनेटिक मटेरियल में फ्यूजन होता है तो इस तरह के सिचुएशन में हम कहते हैं जीन का फ्लो हुआ। सो इस पॉपुलेशन से इस पॉपुलेशन में जीन फ्लो हुआ। अब समय पार होते गया और इस तरह के ज्यादा स्पॉट वाले बीटल्स संख्या में बढ़ने लगा और सिचुएशन ऐसा आ गया कि सारे के सारे बीटल दूसरे कॉलोनी में सारे छह स्पॉट वाले बीटल बन गए। अब अचानक एक दिन इनमें Mutation हुआ और एक ग्रीन कलर का बीटल पैदा हुआ। फिर इसकी संख्या बढ़ती गई क्योंकि Natural Selection होगा यहाँ पर, चूँकि ये बेहतर ब्लेंड करेगा अपने बैकग्राउंड से, तो इसीलिए इसकी संख्या बढ़ते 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 पूरे कॉलोनी में ग्रीन बीटल भर गया। अब फिर से पहले कॉलोनी से एक बीटल इस दूसरे कॉलोनी में आ गया। इसने रिप्रोड्यूस करने का कोशिश किया, लेकिन जेनेटिक मटेरियल में बहुत ज्यादा डिफरेंस होने के कारण इनमें रिप्रोडक्शन पॉसिबल नहीं हुआ। तो ऐसे सिचुएशन में हम कहते हैं कि ये दो बिल्कुल अलग-अलग स्पीसीज हैं। जब दो स्पीसीज के बीच रिप्रोडक्शन नहीं हो पाता है तब हम कहते हैं कि दो बिल्कुल अलग-अलग स्पीसीज हैं। तो यहाँ पर आप गौर से सोचें तो एक ही कॉलोनी से निकला हुआ बीटल से ही दूसरा कॉलोनी बना, लेकिन समय के साथ-साथ जेनेटिक मटेरियल में चेंज होते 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 एक ऐसा सिचुएशन आया कि इन दो कॉलोनीज के बीच अब रिप्रोडक्शन पॉसिबल नहीं हुआ। तो ये जो सेपरेशन है, दो तरह का स्पीसीज में कन्वर्ट होना, इसी को speciation कहा जाता है। तो speciation evolutionary प्रोसेस है एक तरह का, जिससे कि एक ही पॉपुलेशन से दो अलग-अलग तरह के डिस्टिंक्ट स्पीसीज निकल के आता है।
जैसे कि इंसान और chimpanzee. लगभग 60 से 80 लाख साल पहले इंसान और chimpanzee का एक ही ancestor हुआ करता था। उसी एक कॉमन ancestor से ही दो अलग-अलग species निकला। दो अलग-अलग तरीके से mutation होने के कारण दो अलग-अलग तरीके से इवॉल्व हुआ दो अलग-अलग species, इंसान और chimpanzee. आप अगर देखें एक इंसान को और एक chimpanzee को, तो इनमें आपको बहुत बहुत सारे डिफरेंसेस नजर आएंगे, क्योंकि ये दो अलग-अलग species हैं, इन दोनों में रिप्रोडक्शन पॉसिबल नहीं है। वैसे तो ऊपर ऊपर तौर पे हम में और chimpanzee में बहुत डिफरेंस नजर आता है, लेकिन अगर हम कंपेयर करें एक चीता के साथ तो फिर हम पाएंगे कि हम में और chimpanzee में बहुत बहुत ज्यादा अंतर नहीं है जितना अंतर कि एक चीता के साथ हमारा है। ऐसा क्यों है? क्योंकि हमारा कॉमन ancestor बहुत रीसेंट है। Evolutionary लाइन में 60-80 लाख साल बहुत पुराना नहीं है, बहुत ज्यादा समय नहीं होता। लेकिन अगर चीता के साथ हमारा कॉमन ancestor देखा जाए तो ये लगभग लगभग 10 से 20 करोड़ साल पहले हुआ करता था। मतलब बहुत पहले ही हम डाइवर्ज कर गए, अलग-अलग हो गए, जिससे कि हमारे और चीता के जेनेटिक मटेरियल में बहुत ज्यादा चेंज आया। और चूंकि हमारा सेपरेशन chimpanzee के साथ बहुत रीसेंट है तो ज्यादा, बहुत ज्यादा जेनेटिक मटेरियल में चेंज नहीं है, बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। इसीलिए बहुत सारी चीजें जैसे कि आंख, कान, नाक, मुंह का अगर पोजीशन देखें तो हमें लगेगा कि हमारा chimpanzee के साथ ज्यादा सिमिलैरिटीज है, न कि चीता के साथ। तो हम में और चीता में बहुत डिफरेंस है। वैसे देखा जाए तो इंसान और चीता दोनों मैमल्स हैं। एक और मैमल कंसीडर कर लेते हैं, चमगादड़। तो अगर ऊपर ऊपर तौर से देखा जाए तो हम में, चीता में और चमगादड़ में बहुत अंतर नजर आता है। पर इसी ग्रुप में अगर हम एक चींटी को रखते हैं और आपसे कहा जाए कि odd one out कीजिए, तो आप किसे आउट करेंगे? ऑब्वियसली आप चींटी को आउट करेंगे। इंसान, चीता और चमगादड़ ये तीनों मैमल्स हैं। ऊपर ही ऊपर देखने से इनमें बहुत अंतर है, लेकिन अगर स्केलेटली देखा जाए, स्केलेटन स्ट्रक्चर देखा जाए तो इनमें बहुत सारी सिमिलैरिटीज भी है। अगर इंसान के हाथ को देखा जाए तो हाथ में जिस तरह की हड्डियां जितनी संख्या में है, चीता के पैर में भी वही वही हड्डियां उसी उसी संख्या में है और चमगादड़ के पंख में भी वही है। यह हमें इंडिकेट करता है कि हम सबका जो कॉमन ancestor था उसके पास भी यही हड्डियां इसी संख्या में थी।
अब वहीं से अलग अलग डायरेक्शन में अलग अलग सिचुएशन में अलग तरह से डील करने के कारण वही ऑर्गन अलग अलग तरीके से इवॉल्व हुआ। इस तरह के Evolution को Divergent Evolution कहा जाता है और ये जो ऑर्गन्स है, इन ऑर्गन्स को कहा जाता है होमोलॉगस ऑर्गन, जो एक ही तरह के ऑर्गन से अलग अलग रिक्वायरमेंट के कारण अलग अलग तरीके से अलग अलग शेप में और अलग तरह के काम करने के लिए इवॉल्व हुआ हो, इस तरह के ऑर्गन्स को होमोलॉगस ऑर्गन कहा जाता है। अब इसका उल्टा भी सही है। अगर आप कंपेयर करें एक चमगादड़ को एक पक्षी और एक कीड़े से, उड़ने वाले कीड़े से, तो आप पाएँगे तीनों के पास पंख है और तीनों का पंख उड़ने के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन तीनों के पंख का जो स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर बिल्कुल अलग है। चमगादड़ के पंख में जो हड्डियाँ जिस संख्या में है, पक्षी के पंख में उस संख्या में वो वो हड्डियाँ नहीं है, और कीड़े के पंख में तो हड्डी ही नहीं है। इस तरह का जो Evolution है, जहाँ पर कि बिल्कुल अलग-अलग ऑर्गन्स एक ही तरह के काम करने के लिए इवॉल्व हुआ हो, इस तरह के Evolution को कन्वर्जेंट Evolution कहा जाता है। और इस तरह के ऑर्गन्स को जो एक ही तरह का काम करता है लेकिन अलग-अलग ऑर्गन से इवॉल्व हुआ हो, इस तरह के ऑर्गन्स को एनालॉगस ऑर्गन कहा जाता है। तो ये जो दो तरह का एग्जाम्पल हमने देखा, ये हमें इंडिकेट करता है कि Evolution स्टेजेस में होता है। अचानक कोई एक Mutation हुआ और Evolution हो गया, ऐसा नहीं होता है। आप देखिए, हमारा जो कॉमन ancestor है, सारे मैमल्स के जो कॉमन ancestor है, उसके पास जिस तरह का ऑर्गन था, वही ऑर्गन धीरे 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 अलग-अलग रिक्वायरमेंट के कारण कोई सामान पकड़ने वाले हाथ में इवॉल्व हुआ, तो कोई तेजी से दौड़ने वाले पैर में इवॉल्व हुआ, तो वही एक पंख के तौर पे इवॉल्व हुआ। और ये सारे Evolution अचानक एक Mutation से नहीं हो सकता है। तो ये इंडिकेट करता है कि Evolution जो है ये स्टेजेस में होता है। और दूसरा वाला जो एग्जाम्पल है, ये स्पेसिफिकली हमें ये बताता है कि एक ही तरह का Evolution, देखिए कीड़े में हो या फिर पक्षी में हो या फिर चमगादड़ में हो, तीनों के पास पंख है, तो तीनों सिमिलर Evolution है, मतलब एक ही तरह के काम करने लायक ऑर्गन बनाने वाला Evolution. तो तीनों सिमिलर Evolution है, लेकिन ये तीनों अलग-अलग ऑर्गन से इवॉल्व हुआ है और इंडिपेंडेंटली इवॉल्व हुआ है। अब Evolution का स्टेजेस में होना, इसका एक बेहतरीन एग्जाम्पल है आँखें। हमारी आँखें कितनी कॉम्प्लिकेटेड है। आँख में एक लेंस है, अंदर एक लिक्विड है जिसे कि विट्रियस ह्यूमर कहा जाता है, बहुत सारे फोटो रिसेप्टर्स है और ऑप्टिक नर्व है। इस तरह से बहुत सारे पार्ट्स मिलकर हमारा कॉम्प्लिकेटेड आई बनता है। क्या ये आँख एक ही जेनेटिक Mutation से संभव है? ऑब्वियसली नहीं। सबसे पहले जो आँख हुआ करता था वो बड़ा ही प्रिमिटिव हुआ करता होगा।
जो शुरुआती आँख है, जो कि आज भी हमें यूग्लेना जेनस में दिख जाता है, जो कि एक यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म है, वहाँ पर सिर्फ फोटोरिसेप्टर प्रोटीन है जो कि लाइट को सिर्फ सेंस कर सकता है। इस तरह के जो फोटोरिसेप्टर प्रोटीन का स्पॉट है, इसे आई स्पॉट कहा जाता है। यहाँ पर आप देखें आई स्पॉट है। आई स्पॉट सिर्फ लाइट को सेंस कर सकता है, मतलब कहाँ लाइट है और कहाँ डार्क है, इसी को ये डिफ्रेंशिएट कर पाता है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये आई स्पॉट एक एस्टिमेशन के हिसाब से ये आई स्पॉट इंडिपेंडेंटली 40 से 60 बार इवॉल्व हुआ होगा। तो सिमिलर काइंड ऑफ ऑर्गन जो है इस evolutionary लाइन में, ये अलग-अलग इंडिपेंडेंटली इवॉल्व हो सकता है। अब यही आँखें जो है, प्रिमिटिव आँखें जो है, इसी में Evolution हुआ और जहाँ पर फोटोरिसेप्टर सेल्स है वो जगह थोड़ा अंदर की तरफ धंस गया। इस तरह की आँखें जो है इनको कप आई कहा जाता है और इस तरह की आँखें हमें प्लेनेरिया में दिखता है। इसका बेनिफिट यही है कि ये लाइट के डायरेक्शन को थोड़ा बहुत सेंस कर पाता है कि लाइट किस डायरेक्शन से आ रहा है। फिर उसी का आगे Evolution हुआ और जो ये ओपन स्पेस है जहाँ से लाइट अंदर की तरफ आ रहा, वो ओपन स्पेस छोटा होते गया और ये स्ट्रक्चर पिन होल कैमरा जैसा बन गया। इस तरह की आँखें जो है ये एक तरह के मोलस्क जिसे कि नॉटिलस कहा जाता है इसमें दिखता है। ये वो आँख है। इसका बेनिफिट ये है कि इसमें ऑप्टिकल रेजोल्यूशन जो है ये थोड़ा बेहतर बनता है, थोड़ा और क्लियर दिखता है। अब यही धीरे-धीरे इवॉल्व हुआ और ये जो खाली जगह है, इस खाली जगह में एक तरह का लिक्विड, ट्रांसपेरेंट लिक्विड भर गया। इस तरह के आँखों को ह्यूमरस आई कहा जाता है क्योंकि उस लिक्विड को ह्यूमर कहा जाता है। इस तरह की आँखें हमें वेलवेट वॉर्म में दिखता है। इस तरह की आँखों का एक बेनिफिट ये है कि ये कलर फिल्टर कर सकता है और इसके आगे जो ये झिल्ली है, जो ये पतला सा परत है, मेम्ब्रेन है, ये अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को ब्लॉक कर सकता है। फिर आगे Evolution हुआ और एक लेंस इवॉल्व हुआ। इस तरह की आँखें हमें लोबोपॉड्स में दिखता है। फिर आगे यही आँख जो है इवॉल्व हुआ और एडवांस्ड आई जो कि हम सारे मैमल्स में दिखता है, ये एडवांस्ड आई में कन्वर्ट हुआ। इस तरह के आँखों का बेनिफिट यही है कि इसका इमेजिंग रेजोल्यूशन जो है ये बहुत ज़्यादा होता है, इसका व्यूइंग एंगल भी बहुत ज़्यादा होता है, ऑप्टिकल पावर भी बहुत ज़्यादा होता है। तो इस तरह से आँखों का Evolution हुआ। तो जैसे आँखों का Evolution हुआ वैसे ही हम इंसानों का भी ओवरऑल Evolution हुआ। जैसे इस वीडियो के शुरुआत में हम लोग बात कर रहे थे कि इंसान बंदर जैसे दिखने वाले एक species से इवॉल्व हुआ है।
और इंसान का जो Evolution है ये स्टेजेस में हुआ है, अचानक एक Mutation से नहीं हुआ है। इसीलिए इंसान जैसे दिखने वाले बहुत सारे जीवों का फॉसिल्स हमें मिलता है। हम गोरिल्ला से अलग हुए लगभग लगभग पिचासी से 115 लाख साल पहले, और हम chimpanzee से अलग हुए लगभग 60 से 80 लाख साल पहले। अब इंसान का जो रिसेंट Evolution है वो आपको इस फिगर में दिखेगा। यहां पर आप इन नामों को याद रख सकते हैं। इस तरह से जो इंपॉर्टेंट Evolution हुआ, इंसान जैसे दिखने वाला क्रिएचर कुछ, कुछ इस जगह से शुरू हुआ और यहां से फिर आगे ये ब्रांच में टूटता गया और धीरे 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 होमोसेपियंस यानी कि इंसान का Evolution हुआ। इंसान का Evolution हुआ था अफ्रीका में, और वहीं से लगभग एक लाख साल पहले एक छोटा सा, एक छोटा सा ग्रुप अफ्रीका से बाहर निकला और यहां से उसका एक पार्ट यूरोप की तरफ चला गया, यूरोप को पॉपुलेट किया। दूसरा पार्ट जो है यहां से भारत होते हुए, म्यांमार होते हुए, इंडोनेशिया जैसे जो आइलैंड्स है यहां पर, वहां से होते हुए ऑस्ट्रेलिया पहुंच गया। और भारत से एक छोटा सा पार्ट जो है ये चाइना के ईस्टर्न कोस्ट होते हुए, रशिया होते हुए अमेरिका में चला गया। पहले एशिया और अमेरिका के बीच का ये जो समुंदर ये नहीं था, जब आइस एज था तो दोनों मिला हुआ था, तो इंसानों के लिए इसे पार करना बहुत बड़ी बात नहीं थी। और लगभग दस हजार साल पहले नॉर्थ अमेरिका से साउथ अमेरिका में इंसानों का पॉपुलेशन जो है ये प्रोपगेट किया। तो इस तरह से अफ्रीका में इवॉल्व हुआ होमोसेपियंस पूरी दुनिया में अपना पॉपुलेशन को फैला लिया। ये जो टॉपिक था, ये टॉपिक था स्टैंडर्ड 10th का चैप्टर heredity and evolution का। पूरे प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो जल्द मिलते हैं, तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.